जय हिंद दोस्तों, मैं आर्यन ढरिया, स्वागत है आपके अपने YouTube channel A R defence class में। दोस्तों, आप लोगों के अपकमिंग एग्जाम जो है वो Delhi police और आपके कोस्ट indiancostguard और आपके indianarmy, इन सभी में बनने वाले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को आज हम लोग डिस्कस करेंगे दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और जो चैनल पर नए चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिएगा दोस्तों, वीडियो को बिना स्किप करिए देखिएगा, आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो आपके सामने है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। विश्व का सबसे पुराना वेब ब्राउजर कौन सा है? ऑप्शंस देख लेते हैं। वर्ल्ड वाइड वेब है या फिर मोज़ेक है या फिर ओपेरा है या फिर नेटस्केप है। तो इसका राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, मोज़ेक राइट हो जाएगा। बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर और, हमारा अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। 2017 में प्रकाशित भारतीय अंग्रेजी उपन्यास नो अदर वर्ल्ड के लेखक कौन है? तो ऑप्शंस देख लेते हैं, राहुल मेहता, चेतन भगत, निधि चनानी या फिर अमीश। तो इसका राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, निधि चनानी जी राइट हो जाएंगे। चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर और, हमारा अगला क्वेश्चन है बैराइट तथा इडालू साइट उत्तर प्रदेश के किस जिले में पाए जाते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो ऑप्शंस देख लेते हैं, सोनभद्र, प्रयागराज, ललितपुर या फिर मऊ। तो इसका राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन ए राइट हो जाएगा दोस्तों, सोनभद्र राइट हो जाएंगे। यदि आप लोगों को किसी क्वेश्चन का आंसर मालूम रहता है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में भी बता सकते हैं दोस्तों, इससे हमें पता चलेगा कि आप लोग इंटरेस्टेड हैं या फिर नहीं हैं। तो मानव शरीर में पाचन के संदर्भ में लाइपेज एवं एंजाइम निम्न में से किसे स्रावित होते हैं? तो ऑप्शंस देख लेते हैं दोस्तों, यकृत, अग्नाशय, बड़ी आंत या छोटी आंत। तो इसका राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, अग्नाशय राइट हो जाएगा। बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, चीनी यात्री फाह्यान किस गुप्त शासक के शासनकाल के दौरान भारत आया था? तो ऑप्शंस देख लेते हैं, चंद्रगुप्त प्रथम है या फिर समुद्रगुप्त है या फिर कुमारगुप्त या फिर चंद्रगुप्त द्वितीय है। तो इसका राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, चंद्रगुप्त द्वितीय है। बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर और, जो जो चैनल पर नए चैनल को SUBSCRIBE करिए मत भूलिएगा दोस्तों, और कमेंट सेक्शन में आप लोग क्वेश्चन के जो भी आंसर यदि आप लोगों को मालूम रहता है तो आप लोग बताइएगा। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से किसने बंगाल में सरकार की द्वैत शासन प्रणाली को समाप्त किया है? तो इसका राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, वारेन हेस्टिंग्स ने किया था। बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, किताब किताबुल हिंद का लेखक अलबरूनी निम्नलिखित में से किसके शासनकाल में भारत आया था? यहाँ पर दोस्तों आप लोगों के दो क्वेश्चन बनते हैं, जो किताबुल हिंद है उसके लेखक कौन है? तो दोस्तों देख लेते हैं, यहाँ पर दो क्वेश्चन बनते हैं।
जो किताबुल हिंद है उनके लेखक कौन है? तो यहाँ पर अलबरूनी जी हैं दोस्तों किताबुल हिंद के लेखक। आप लोग क्वेश्चन में भी पूछ सकते हैं कि किताबुल हिंद के जो लेखक है वो कौन है, तो अलबरूनी है, याद रखिएगा दोस्तों। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर यहाँ पर देख लेते हैं। किताबुल हिंद का लेखक अलबरूनी निम्न में से किसके शासनकाल में भारत आया था? तो इसका राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा मोहम्मद गजनवी राइट हो जाएंगे। बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर और, हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत में ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाली पहली महिला कौन थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। और प्रथम महिला में ऐसे ऐसे क्वेश्चन को पूछे जाते हैं जो जो विश्व में प्रथम या फिर भारत में प्रथम बनते हैं दोस्तों, उस उस बेसिस पे ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इसका राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा आशापूर्ण देवी राइट हो जाएंगे। बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर और, हमारा अगला क्वेश्चन है, विश्व व्यापार संगठन की स्थापना हुई थी तो कब हुई थी दोस्तों? तो इसका राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन सी राइट राइट हो जाएंगे दोस्तों, उन्नीस सौ पंचानवे में हुआ था। बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रीय सुशासन दिवस कब मनाया जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। और ऑप्शंस देख लेते हैं, चौबीस दिसंबर, पच्चीस दिसंबर, छब्बीस दिसंबर या फिर इकतीस दिसंबर। तो इसका राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, पच्चीस दिसंबर राइट हो जाएगा दोस्तों। बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर और, हमारा अगला क्वेश्चन है, डिब्रूगढ़ शहर कौन सी नदी के किनारे बसा है? तो ऑप्शंस देख लेते हैं, सिंधु नदी, तीस्ता नदी, मेघना नदी या फिर ब्रह्मपुत्र नदी। तो इसका राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, ब्रह्मपुत्र नदी हो जाएंगे। और आज का हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों जो आप लोगों के लिए है, भारतीय कृषि में जुलाई से अक्टूबर नवंबर तक की अवधि को क्या कहते हैं? तो ऑप्शंस देख लेते हैं दोस्तों, रबी रबी का मौसम या फिर खरीफ मौसम या फिर खरीफ पूर्व मौसम या फिर मंदी का मौसम। तो इसका राइट आंसर मैं आप लोगों को नहीं बताऊंगा दोस्तों, आप लोग इसको कमेंट सेक्शन में बताइएगा। आप लोगों के लिए होमवर्क है दोस्तों, आप लोगों के लिए होमवर्क है, आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा इसका राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। जो जो कैंडिडेट चैनल पर नए, चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिएगा, वीडियो को LIKE कर दीजिएगा और आपके जितने भी साथी Delhi police की तैयारी कर रहे हैं उन तक हमारे वीडियो को शेयर करिएगा दोस्तों। तो मिलते हैं एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।